नमस्कार, देख रहे हैं Jhakas Bharat और मैं रविकांत। sharad यादव जी के बेटे शांतनु जी हैं और अभी आरजेडी में हैं और कुछ सवाल करेंगे बिहार की राजनीति से जुड़ी हुई। बिहार को कैसे देखते हैं अभी जिस प्रकार की राजनीतिक सियासी गर्मा गर्मी जो चल रहा है बीजेपी और महागठबंधन में, उसे कैसे देखते हैं?
देखिए, बिहार की राजनीति तो हमेशा दिलचस्प रही है और और अभी जो करंट स्थिति है बिहार में, हमारे जो महागठबंधन की सरकार है, गरीबों की सरकार है, पिछड़ों की सरकार है।
जी जी जी
हम लोग मुद्दे की बात करते हैं, पढ़ाई लिखाई सिंचाई, इन सब जो अहम मुद्दे होते हैं उस पर हमारी सरकार काम करती है।
जी।
हम ये फालतू चीज़ों में बात नहीं करते, धर्म और जाति।
अच्छा, ये ये बात अभी चल रही है, तेजस्वी यादव तो अभी उप मुख्यमंत्री, भविष्य में कैसे देखते हैं तेजस्वी यादव?
नहीं, तेजस्वी जी उप मुख्यमंत्री है, हमारे नेता हैं, बिहार के नेता हैं वो।
जी।
भविष्य में क्या, अभी उप मुख्यमंत्री है, वो सबसे बड़े नेता है हमारे। मुख्यमंत्री जी के बाद तेजस्वी जी हैं।
nitishkumar पर बहुत आरोप लगता है, कहा जा रहा है कि साथ जुड़ने से वोटिंग परसेंटेज इधर चला जाएगा, इसको ये सब कैसे?
नहीं, विरोधी को विरोधियों का काम होता है कहना, वो कुछ ना कुछ तो कहेंगे, इस पर ध्यान ध्यान नहीं देना चाहिए।
कुछ ना कुछ कहें। आप कैसे देखते हैं बिहार की राजनीति में अपनी?
देखिए, मेरे पिताजी यहाँ <clears throat> करीबन तीस साल हो गए उनको यहाँ राजनीति करते हुए।
जी जी
नब्बे के दशक से वो यहाँ से राजनीति कर रहे हैं, मधेपुरा से चुनाव लड़ते आए हैं, लोगों की सेवा यहाँ से <clears throat> हमेशा करते रहे हैं, पिछड़ों की लड़ाई हमेशा लड़ते रहे हैं और मैं भी उस कार्य को आगे बढ़ा रहा हूँ।
जी जी।
अभी वो अस्वस्थ हो गए थे तो इसलिए मैं ज़्यादा आता हूँ अब, वो धीरे धीरे स्वस्थ हो रहे हैं, वो उनको भी जल्दी मधेपुरा ले जाऊँगा। पटना भी आए थे, आपको पता है अभी, अब आके मधेपुरा लेके आएंगे उन्हें।
परिवारवाद का आरोप कई युवा नेताओं पर लगता है, आप पर भी यह लगेगा, कैसे कैसे देखते हैं?
क्या?
मतलब कि सभी बड़े राजनीतिक घर के बेटे फिर से पॉलिटिक्स में आ जाते हैं और लीड रोल में, इस पे राहुल गांधी हो, tejashwi Yadav हो, सब पे आता है इस।
नहीं देखिए, नहीं देखिए, अगर कोई नेता टैलेंटेड होगा वो ज़रूर आगे आएगा, आप चाहे कितना रोक लीजिए वो पीछे नहीं हो पाएगा।
जी।
अब
केंद्र सर, केंद्र सरकार को लेकर क्या कहेंगे अभी जिस प्रकार से कई मुद्दे चल रहे हैं?
देखिए, मुद्दे तो अभी बहुत है, अभी तो हमारा महागठबंधन की सरकार बनी है, लोगों में बड़ी खुशहाली है, मैं यह भी बता रहा हूँ आप।
जी जी जी। खुशहाली नहीं, यहाँ के छात्र बड़ा दुखी हैं, पेपर लीक ये सब।
नहीं, सबका काम हो रहा है अभी, सब सारा काम होएगा, आप चिंता मत करिए।
जी
धीरे धीरे हमारी सरकार भी एक्शन में आ गई है, हम सारा काम करेंगे, सबकी जो समस्या है उनको सारा समाधान करेंगे।
जी।
मैं तेजस्वी से खुद जाता हूँ और वो जो जो चीज़ें बोलते हैं वो करते हैं।
लगातार कंटिन्यू बिहार में आप कब से रहने वाले हैं?
मैं तो यहीं रहता हूँ, मधेपुरा ही रहता हूँ मैं तो।
यहीं रहते हैं? अच्छा, कई लोगों को पता नहीं है इसे।
नहीं नहीं, मैं मधेपुरा ही रहता हूँ अब, मैं मधेपुरा पटना अप डाउन करता रहता हूँ।
अच्छा अच्छा, तो यहाँ के लोगों से रिस्पांस कैसा मिल रहा है?
बहुत अच्छा है, मेरे को तो घर जाता हूँ मैं, कोई मेरे को बेटे की तरह ट्रीट करता है, कोई मुझे बड़े भाई की तरह ट्रीट करता है, कोई छोटे भाई की तरह ट्रीट करता है।
जी।
बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है मुझे।
और भी युवा नेता हैं कन्हैया, चिराग, उन लोगों को लेकर क्या कहेंगे?
सारे भाई हैं, चिराग जी भी भाई हैं अपने, कोई विरोधी दल में आज पर हमारा भाई तो हैं वो भी, कन्हैया जी भी हमारे से अच्छे संबंध हैं उनके, सारे बैठते हैं हम लोग।
नीतीश
नीतीश जी भी मेरे अभिभावक हैं।
नहीं नहीं, नीतीश जी का बड़ा विरोध करते हैं chirag Paswan.
नहीं देखिए, वो तो उनका <clears throat> व्यक्तिगत होगा, हमें उसमें कुछ टिप्पणी नहीं करनी।
चलिए, ये बात कर रहे थे हम शरद यादव के बेटे शांतनु जी से, और भी तमाम बातें करते रहेंगे। मेरा नाम रविकांत हुआ। तमाम पॉलिटिकल अपडेट्स देखने के लिए Jhakas Bharat पर बने रहिए। धन्यवाद।